करनव कुमार्शिंघ और आप देखसे वह और नचरह स्ञेटेकि की सORA 5, अरनब गुस्वामी के बात जीस तरह से हमीज्षा का ट्वीट पा रहा है योग्यादी पार का है चाइरान कर देने वाला सुचिए वहिए वहिए योग्यादीति पात आैंि जिनकी पुलीस योग्याजितनात के सारे पर फेस्बुक पर लिखने पर अगर आप S.C.S.T.O.C. और मानौटी फेस्बुक पर लिखने पर गिरफतारी होती है यह वही योग्याजितनात है जहां परसांद तुनुदिया दो बार जेल जा चुक है क्योंकि वो धलित है यह हम पत्रकार तब होते हैं जब सरकार कोई गैर बीजेपी की हो, कॉंग्रेस के हो, मायवत्ती की हो, लालू की हो, लेकिन वो बीजेपी के परचारक हैं, और ये बात साफ हो गया है, जिस तरह से बीजेपी के कैबिनेट मंतरी, अब तो परधान मंतरी का बस टूइट आना बाकी रहता है कि इसकी सुर्वाद कहा सोई कि पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरह से देश में नियमकारुन की धज्जियां उराई जारे किस्तर से देश की जो मीडिया है वो जासी बिसेश के कि वो जिन्ना समर्थक है तो सोचिए कि किस तरह से योगी आदितनात ने जिस तरह से लोग बंद करना शुरू किया था जेल में उसी ट्रेंड को अपनाते हूं धब ठाकरे दो कदम आगे बर गए हैं और उन्होंने अब टीवी वाले के अख़बार कॉलर पर हाट डाल दिया है दरसाल इस देश की हकीकत है कि जब इस देश में कोई मुसल्मान कोई दलित कोई पिछरा कोई आदिवासी मायावति हो हमान सोरे ने जब मुखमंत्री होते हैं या परधान मंत्री बन जाए देवगवरा जैसे लोग तो यह सारे चार साल तक मीडिया उनके साथ रहती है क लेकिन जैसे ही चुणाओं का बक्ता आता है तो वह अपने कास्टीजम बाले करेक्टर में आ जाता है और वह आलोचना सुरू कर देता है उद्धव ठाकरे ने जब स्टैन लिया है उद्धव ठाकरे ने उससे साफ है कि अब पत्रकारिता के उन लोगों को खैर नहीं है जो किसी जाती भी सेज, धर्म भी सेज और पाटी भी सेज की बात करते हैं जैसे जैसे जहां जिसकी सरकार होगी उसके हिसाब से कारवाई होगी है पत्रकारिता के लिए खतरनाक है लेकिन एक बास साफ है कि आम लोग जो है वो समझने लगे हैं अर्णब गुष्वामी के कि अफ्तारी पर आम लोग खास करें एसी एस्टी ओबीसी माइनॉर्टी के लोग खुश हैं गलाइड हैं वो तमाम पत्रकार जिन पर गाजगी रहते हैं सुचे परसांद कनोजिया जेल में है यूपी के जेल में है वो भी पत्रकार थे फ्यस्वूक फेस्ट लिखने के ल अगर पुलिस ने करवाई किये तो उनको कोट जाना चाहिए था क्या आपने कभी देखा है किसी पत्रकार की गिरफतारी हो उस पर पुलिटकल पार्टी जिस रसे से देश का ग्री मंत्री स्टैन ले रहा है दूसरी बड़ी खबर है कि जस्टिस लोया का मामला खुल सकता ह सुचिए ये सिफसेना जो है वो ठीक बीजेपी की लंबे समय तक दोस्त रही है वो उसके रग रग से वाकित है और उसे पता है कि बीजेपी लोगों कैसे डराती है मत पर्देश में यूपी में जहां जहां बीजेपी की सरकार है वहां कैसे डराया जाता है लोगों को चाहें आप सोसल एक्टिविस्ट हों सोचिए मिरान हैदर, उमर खालीद, कनहय या सोचिए कितने सारे अभी भिमा कोरेगाओं को लेकर हैनी बाबू एक दर्जन से ज़्यादा लोग जेल में हैं जिनका मैं नाम अभी भूल रहा हूँ तेल तुम्रे जो की डॉक्टरम बेटकर के रिष्तेदार है उनको जेल में डाला हुआ है तो इस सरकार के खिलाप अगर आप बात करते हैं तो आपको जेल में डाल दिया जाता है डॉक्टर कफिल आपको याद होगा चंसेखर रावन आपको याद होगा अभी तो तिये तमाम लोग अभी नौकरी से निकाल दिया गया आलीगर मुस्विश्य इनिवरसिटी के दो डॉक्टरों को जिन्हों ने हांतरस की बेटी को लेकर रिपोर्ट बनाई थी और कहा था कि उसमें गैंग रेश्ट हुआ है और फुलिस वाले बोल रहे है वो जूट बोल रहे है तो लगातार जेल में डालने का खेल बीजेपी में सुरू किया था बाकी राजियों के मुक्वंत्री भी उ बिहार चुनाओं में तिसरे दौर की बोटिंग साथ को होनी है उससे पहले योगी आलितना था परचार कर रहे तो उन्होंने कहा है कि सीए इनर्सी के खिलाब जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उनकी संपत्ति कुर्ख होगी एक और उनका इस तरह का फैंसल आ गया आप क पर आज अर्नब चल रहे हैं उनको एक माँ और बेटे के सुसाइद के मामले में गिरफ्तार किया गया सुचिये रोहित में मुला पायल तट भी यह तमाम लोग को सुसाइद करने के लिए मजबूर किया जाता है अगर आप स्रकार कारवाई नहीं करती है अर्नब गुस्व जो एक एक फेस्वुक पोस्ट पर गिरफ्तार कर रहे थे देश को बनाना रिपब्लिक बनाया जा रहा है अब कलपना कीजिए कि जब अर्नब गुस्वामी के साथ यह सकता है तो अहिमांदार पत्रकारों के साथ क्या होगा लेकिन अर्नब गुस्वामी की पूरी परंपरा बीजेपी सासित राज्यों में सुरू हुई है उसको गैर बीजेपी सासित राज्यों भी अपना रहे हैं और इसका नतीजा होगा इस सब कुछ खत्म होने के कागार पर अब भी बगत है इस देश के आम लोग को समझना चाहिए कि जो लोग भी पुलिटिकर कि भी जाँ छो तो आमने सामने की लड़ाई है अर्नव गुस्वामी के साथ पूरी बीजेपी खड़ी है देखते हैं इसमें नतिजा क्या होता है मुझे पता है सुप्रिम कोर्ट में जाएगा मामला हाई कोर्ट में जाएगा फैसल आप सब लोग समझ रहे हैं आप सब समझ को लेकर लोग नाराज हैं गुस्वे में हैं आप लोग की क्या परत्किरिया आर्नव गिरफतारी पर क्या आर्नव पत्रकार हैं या दीजेपी के परवक्ता हैं आप लोग अपनी परत्किरिया देओर दीजे शुक्रिया निसनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इस झाल